होरमा कुँड़ुख़ भाई बहिन बगारिन जोहार, जय धर्म। आज के चैप्टर में हम लोग सीखेंगे कुँड़ुख़ भाषा में घरेलू बातचीत, यानी घर में हम लोग आपस में जैसे बात करते हैं, उस टाइप का अभी हम लोग इसमें चैप्टर में सीखेंगे। तो इस चैप्टर में कुछ कठिन शब्द है, तो देखते हैं। पहला कुँड़ुख़ शब्द है कमआ, जिसका हिंदी होता है बनाओ। जैसे कोई भी बनाने के साइड से वर्ड्स आता है, जैसे रोटी बनाओ, असमा कमआ, सब्जी बनाओ, सब्जी कमआय, इस टाइप का, मतलब बनाओ मीन्स कमआ, कमआ मीन्स बनाना, ठीक है। नेक्स्ट है एख़ा। एख़ा मीन्स होता है ठंडा, ठीक है। जैसे हम लोग बोलते हैं अम्म ईख़िया केरा, अम्म एख़ा लगी, चाय एख़ा लगी, मंडी एख़ा लगी, ठीक है। तो एख़ा मीन्स ठंडा। इसी से इस चैप्टर में एक वर्ड नहीं आया है, लेकिन इस एख़ा से रिलेटेड एक वर्ड से याद आया, तो आप आगे वीडियो में कभी कंफ्यूजन ना हो, इसी के चलते हमको इसको इसमें शामिल करना पड़ा। एक होता है एख़ा की तरह ही अगला वर्ड है एख़, जिसको कुँड़ुख़ में बोला जाता है छाया, ठीक है। तो एख़ अलग है, एख़ा अलग है। आपको याद होगा पिछले वीडियो में हम लोग ईख़का मंडी, ईख़का अम्म बात किए थे, ठीक है। तो उसी तरह ईख़का से ही एख़ा बना है, एख़ा मीन्स ठंडा। अब देखते हैं चैप्टर की तरफ। तो चैप्टर शुरू करने से पहले अगर आप लोग वीडियो में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और एक दूसरे के साथ शेयर करें और कोशिश करें, हम आप आपस में सीख रहे हैं और आपको लगता है कि जो कुँड़ुख़ नहीं जानता है तो उसको भी इसमें कनेक्ट करने का कोशिश करें ताकि वो भी कुछ सीख जाए, ठीक है। अब चलते हैं चैप्टर की तरफ। हिंदी वाक्य, कुँड़ुख़ वाक्य। तो पहला सेंटेंस है, तुम क्या कर रही हो? ठीक है, तुम क्या कर रही हो, इसका कुँड़ुख़ क्या होगा? नीन एन्देर नना लगदी। जैसे हम लोग घर में बोलते हैं, कहीं से आते हैं कि तुम क्या कर रही हो, उसको कुँड़ुख़ में कैसे करेंगे, नीन एन्देर नना लगदी। इसी को और तरीके से तुम क्या कर रही हो, अगर माँ अगर होती, वाइफ, अगर वाइफ है तो सिंपली हम जैसे अभी लिखे हैं वैसी बात करेंगे। लेकिन अगर इसी जगह माँ को बोलना होगा, तुम क्या कर रही हो माँ, इसी जगह हम लोग मा जोड़ देते, नीन एन्देर नना लगदी आयो या यो। इसी प्रकार अगर बहन होती तो नीन, तुम क्या कर रही हो बहन, तो यहाँ मैया बोल देते, दीदी बोल देते, यहाँ फिर एन्देर नना लगदी आयो, दीदी, बहन, बहिन, इस टाइप का सेंटेंस आप बना सकते हैं। नेक्स्ट है, देखो कौन आया है। इसका कुँड़ुख़ होगा, एराय ने बरचकी रई। ये बरचकी आया है, ये बरआ से ही बना है। जैसे बरा, बरा मीन्स आना होता है, उसी सेंटेंस से बरचकी हुआ है। एराय ने बरचकी रई, जिसका हम लोग हिंदी क्या बोले थे? देखो कौन आया है, एराय ने बरचकी रई। नेक्स्ट, कोई आया साथ में, तो फिर अभी क्या आदेश मिलता है? चाय बनाओ, जिसका कुँड़ुख़ होता है चाय कमआय। जैसे कोई आता है ना, तो हम लोग घर वालों को बोलते हैं चाय बनाओ, ठीक है। तो वही हुआ, यहाँ पहले बोला गया एराय ने बरचकी रई, यानी देखो कौन आया है। फिर आने के बाद हुआ कि चाय बनाओ, चाय बनाओ, चाय कमआय। चाय कमआय बोलने के बाद फिर क्या होता है नेक्स्ट? आप लोग बैठिए, मैं ला रही हूँ, यानी मैं चाय ला रही हूँ। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता था, आप लोग बैठिए, मैं चाय ला रही हूँ। लेकिन अभी हमने लिखा है आप लोग बैठिए, मैं ला रही हूँ। इसका कुँड़ुख़ होगा, नीम ओक्का एन ओन्द्रआ लगदन। अगर इसी में हम लोग चाय को शामिल करके सेंटेंस बनाए होते, तब इसमें कुँड़ुख़ में क्या होता? नीम ओक्का एन, यहाँ होता चाय ओन्द्रआ लगदन। आप अपने रिक्वायरमेंट के, अपने उस समय का रिक्वायरमेंट के अनुसार इसमें वर्ड्स ऐड करके सेंटेंस बना सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, चाय ठंडी हो रही है। जब दो आदमी बैठते हैं तो बातचीत करते हैं, तो चाय रखा रहता है, तो अगला आदमी क्या होता है, अगला आदमी देख के बोलता है कि आप लोगों का चाय ठंडा हो रहा है। वही सेंटेंस आया है, चाय ठंडी हो रही है। इसको हम लोग कुँड़ुख़ में कैसे बोलेंगे? चाय एख़ा लगी।
नेक्स्ट है, चाय में चीनी कम है, जिसका कुँड़ुख़ होगा चाय नू चीनी जुक्की रई, या जुक्की की जगह में जुक्किम रई। अगर जुक्की आपको याद नहीं आता है तो सिंपली आप ये बोल सकते हैं, चाय नू चीनी कम रई, कोई प्रॉब्लम नहीं। समय के हिसाब से अपने आप को चेंज करते हुए हम किसी भी भाषा में, चाहे वो हिंदी लीजिए, इंग्लिश लीजिए, उड़िया लीजिए, बंगाली लीजिए, जैसे बंगाली लोग बोलते हैं ना, चाय खाबे, जबकि चाय को खाया नहीं जाता है, पिया जाता है। ठीक है। और यहाँ हमने ये कठिन शब्द में चाय को चाय इसीलिए नहीं लिया कि चाय को चाय ही बोलते हैं, चीनी को चीनी ही बोलते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है, चाय में चीनी कम है, चाय नू चीनी कम रई। अब मैं घर जा रहा हूँ। जो साथ में आया था वो बोल रहा है, अब मैं घर जा रहा हूँ, जिसका कुँड़ुख़ होगा अक्कु एन एड़पा काला लगदन। ठीक है, इसको एक बार हम लोग और रिपीट करते हैं, केवल कुँड़ुख़ पार्ट को। सेंटेंस कैसे कैसे बनता है और क्या होता है। नीन एन्देर नना लगदी, एराय ने बरचकी रई, चाय कमआय, नीम ओक्का एन ओन्द्रआ लगदन, चाय एख़ा लगी, चाय नू चीनी जुक्की रई, अक्कु एन एड़पा काला लगदन। इधर हिंदी पार्ट, हिंदी पार्ट। इसी तरह छोटे छोटे सेंटेंस बना करके आप घर में आपस में बात करना सीखिए। अगर घर में वैसा कोई बात करने नहीं, आज मोबाइल का जमाना है, एक दूसरे से बात करके इसी तरह आसानी से कुँड़ुख़ सीख सकते हैं। ये था आज के लिए कुँड़ुख़ भाषा में घरेलू बातचीत। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जोहार, जय धर्म।